बहस लेकर हाजिर हूं मैं पराग गुप्ता और आप देख रहे हैं India News उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र हिंदुस्तान में अब एक साथ चुनाव होंगे, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या फिर विधानसभा चुनाव। चुनौती बड़ी है, तभी मोदी सरकार दमदारी के साथ खड़ी है, लेकिन खड़े होने पर सियासत आर पार है। बहुजन समाज पार्टी ने समर्थन का ऐलान किया तो कांग्रेस और समाजवादी पार्टी घमासान मचाने को तैयार है। अब ऐसे में सवाल यह है कि एक देश एक चुनाव विपक्ष को क्यों नागवार? आज इसी मुद्दे पर दागे जाएंगे सवाल, जिनका जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद रहेगा एक बड़ा पैनल। दरअसल आज वन नेशन वन इलेक्शन के प्रस्ताव को Modi Cabinet से मंजूरी मिल गई है और संसद में इसे शीतकालीन सत्र में पेश किया जाएगा। बता दें कि इस पर कोविंद कमेटी ने रिपोर्ट दी है। पूर्व राष्ट्रपति RamNathKovind के नेतृत्व वाली समिति ने वन नेशन वन इलेक्शन की संभावनाओं पर मार्च में अपनी रिपोर्ट सौंप दी थी। एक देश एक चुनाव पर सियासी घमासान तेज हो चला है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर एक देश एक चुनाव है क्या? तो चलिए ग्राफिक्स के जरिए आपको समझाते हैं कि एक देश एक चुनाव क्या है। तो देखिए, भारत में फिलहाल अलग-अलग चुनाव की व्यवस्था है, जैसा कि आप देखते आ रहे हैं। अलग-अलग चुनाव होते हैं, लोकसभा का चुनाव अलग होता है, विधानसभा के चुनाव अलग होते हैं, लोकल बॉडी के जो इलेक्शन है वो अलग होते हैं। तो लोकसभा विधानसभा चुनाव अलग-अलग समय पर कराए जाते हैं। ये अलग-अलग व्यवस्था अभी देश के अंदर लागू है। वन नेशन वन इलेक्शन मतलब एक देश में, मतलब देश में एक बार चुनाव, यानी कि जो भी चुनाव होगा वो एक बार में ही होगा। राज्यसभा, माफ कीजिएगा, राज्यों की विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा का चुनाव या लोकल बॉडी के इलेक्शन हो, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक ही समय में होंगे। ये वन नेशन वन इलेक्शन के अंदर प्रस्ताव है। भारत में फिलहाल जो चुनावी व्यवस्था है वो अलग-अलग तरीके से है। अब जो विपक्षी नेता हायतौबा मचा रहे हैं इस मुद्दे पर, उनको यह भी जान लेना चाहिए कि पहली बार ये चुनाव नहीं होने हैं, इससे पहले भी कई चुनाव हो चुके हैं। चलिए ग्राफिक के जरिए आपको हम समझाते हैं। तो देखिए, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव साथ में हुए हैं। कैसे? आजादी के बाद देश में एक साथ चुनाव हुए थे, ये आपको समझना चाहिए। ये जानकारी इतिहास के पन्नों से हम आपके लिए लेकर आए हैं। लोकसभा और विधानसभा चुनाव साथ में हुए थे, आजादी के बाद की बात ये हम आपको बता रहे हैं। इसके साथ ही वो साल था उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ, जब एक साथ चुनाव हुए थे देश के अंदर। ये एक साथ चुनाव का जिक्र हम कर रहे हैं।
तो ये वो साल हैं जब देश में एक साथ चुनाव हुए। अब 1968 और उन्नीस सौ उनहत्तर में कई विधानसभाएं भंग हो गईं। ये इतिहास की बात हम आपको बता रहे हैं कि पहले क्या हो चुका है और एक साथ चुनाव कब कब हो चुके हैं, कौन कौन से वो साल रहे जब एक साथ चुनाव हुए। 1970 में लोकसभा भी भंग कर दी गई थी, तो इससे पहले विधानसभाओं को भंग किया गया, 1970 में लोकसभा भंग हुई। अब वन नेशन वन इलेक्शन कैसे होगा यह भी आपको ग्राफिक के जरिए समझाने की कोशिश करते हैं। जिस वन नेशन वन इलेक्शन का जिक्र लगातार किया जा रहा है वो संभव कैसे होगा। तो देखिए, कई राज्य जिनकी विधानसभाओं का कार्यकाल टलेगा, जहां पर चुनाव खत्म होने हैं, उनको थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाएगा। कुछ राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल आगे बढ़ सकता है, यानी जब चुनाव होने, जब जो, जो अवधि होगी चुनाव कराने की, उसको आगे बढ़ाया जाएगा। 2023 के अंत में चुनाव वाले राज्यों का कार्यकाल बढ़ सकता है, यानी कि जो 2023 में जिन राज्यों में चुनाव हुए हैं 2023 के अंत में उनका कार्यकाल आगे बढ़ाया जा सकता है। विधि आयोग के प्रस्ताव पर सभी दलों को, सभी दलों की जो सहमति है वो इसके लिए जरूरी होगी, यानी कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी रजामंदी इसके लिए जरूरी है। दो हज़ार उनतीस से ही लागू हो सकेगा वन नेशन वन इलेक्शन, उससे पहले ये संभव नहीं माना जा रहा है। दिसंबर 2026 तक 25 राज्यों के विधानसभा चुनाव कराने होंगे। तो ये पूरा आंकड़ा आपको बता रहे हैं कि आखिर आने वाले वक्त में सिनेरियो क्या कुछ बन सकता है या बनने जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि सभी जगह एक साथ चुनाव होंगे, लेकिन आपके लिए समझना बेहद जरूरी हो जाता है कि कौन-कौन से राज्यों में चुनाव होने हैं, वो भी आपको बताते हैं कि आखिर आने वाले वक्त में कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जहां पर विधानसभा के चुनाव होने हैं। तो देखिए, छह राज्यों में नवंबर 2025 में विधानसभा के चुनाव होने, यानी कि अगले साल नवंबर में छह राज्य ऐसे हैं जहां पर विधानसभा के चुनाव कराए जाने हैं। बिहार का मौजूदा कार्यकाल पूरा हो जाएगा 2025 में और बाद में साढ़े तीन साल का आ, आ, ही रहेगा। तो ये असम, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, पुडुचेरी का मौजूदा कार्यकाल भी घटेगा, यानी कि इनका कार्यकाल घटेगा। कुछ का बढ़ सकता है तो कुछ का कार्यकाल घट भी सकता है, क्योंकि चुनाव एक साथ अगर कराने होंगे तो ये सारे प्रावधान इसमें देखने होंगे। मौजूदा कार्यकाल तीन साल सात महीने घटेगा और बाद का साढ़े तीन साल का कार्यकाल होगा। तो ये पूरी जानकारी अलग-अलग राज्यों के संदर्भ में। ग्यारह राज्यों में दिसंबर 2026 में विधानसभा के चुनाव होने हैं। 26 यानी कि अब से दो साल के बाद दिसंबर में जो विधानसभा के चुनाव हैं वो 11 राज्यों में होंगे। यूपी है इसमें, गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तराखंड मौजूदा कार्यकाल तीन से पांच महीने इनका घटेगा। तो ये जो सिनेरियो बन रहा है वन नेशन वन इलेक्शन का, कुछ इस तरीके से बनेगा। कुछ विधानसभाओं के कार्यकाल घट सकते हैं तो कुछ के बढ़ सकते हैं। उसके बाद विधानसभा का जो कार्यकाल है वो सवा दो साल का रहेगा इसमें, जो हम जिन राज्यों की अभी बात कर रहे थे। गुजरात, कर्नाटक की बात करें, हिमाचल, मेघालय, नागालैंड, इसमें त्रिपुरा, मौजूदा कार्यकाल तेरह से।